rapid sketching क्या होता है और RapidSketching क्यों करना जरूरी है। तो RapidSketching में क्या होता है कि आप पूरी तरीके से सेटिस्फाई होते हैं। इसमें से बहुत सारे लोग ये चैलेंजिंग फेस कर रहे होंगे। जब मैंने art को सीरियसली करना स्टार्ट किया तो मैं कुछ चैलेंजेस फेस कर रहा था। और ये चैलेंजिंग फेसिंग क्यों था? क्योंकि मैं कहीं जॉब भी करता था, जॉब करने के साथ साथ मैं कहीं स्टडी भी कर रहा था और स्टडी के साथ साथ मैं अपने art को भी time दे रहा था। तो इससे कहीं ना कहीं मुझे time मैनेजमेंट में दिक्कत हो रही थी और मैं art को ज़्यादा time नहीं दे पा रहा था। तो हो सकता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो अभी स्टडी भी कर रहे होंगे, साथ में अपने art को भी कंटिन्यू रखना चाह रहे होंगे, या फिर आप कहीं वर्क कर रहे होंगे और वर्क के साथ भी art को कंटिन्यू करना चाह रहे होंगे। तो हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग ये चैलेंजिंग फेस कर रहे होंगे। तो उन सारे चीज़ों के ऊपर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और आज जो टेक्निक बताने वाले हैं इससे आप डेली बेसिस पे प्रैक्टिस भी कर पाओगे और अपने art को improve भी कर पाओगे। तो आज जो टेक्निक बताने वाले हैं उसका नाम है RapidSketching। क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम कोई भी ड्राइंग को करना स्टार्ट करते हैं, अगर हम ड्राइंग को कंप्लीट नहीं कर पाते तो कहीं ना कहीं हम फ्रस्ट्रेटेड फील करते हैं कि हम आज कुछ art बना ही नहीं है क्योंकि हम उसको कंप्लीट नहीं कर पाए। ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं। अगर हम कोई भी art को कंप्लीट कर देते हैं एक ही दिन में तो ऐसा लगता है कि हमने art को time दिया है, लेकिन अगर कंप्लीट नहीं कर पाते तो ऐसा लगता है कि art को time नहीं दे पाए। तो ऐसे सिचुएशन होती है। तो इसीलिए RapidSketching का वहाँ रोल है। वहाँ पास RapidSketching अगर आप करते हो तो RapidSketching में क्या होता है, पूरी तरीके से सेटिस्फाई होते हैं क्योंकि वहाँ पास आप art को कंप्लीट कर चुके हो और यहाँ पास आप बहुत सारा प्रैक्टिस कर लोगे। क्योंकि RapidSketching में मुश्किल से आप कोई भी art को 15 से 20 मिनट दोगे या फिर मैक्सिमम आधा से एक घंटा, उतना देर में आप काफ़ी स्केचिंग कर लोगे। तो इसीलिए RapidSketching का रोल है। तो इसके ऊपर डीप में हम लोग आज स्टडी करने वाले हैं कि कैसे RapidSketching करें और RapidSketching के क्या-क्या फ़ायदे हैं और RapidSketching क्यों करना चाहिए, उन सारे चीज़ों के ऊपर डिस्कस करें। तो चलिए हम लोग demonstration के थ्रू समझते हैं कि RapidSketching क्या चीज़ होता है, RapidSketching को किस तरह से किया जाता है। तो ये 20 लेवल का है, तो इसको समझिएगा अच्छे तरीके से। तो चलिए अब vedio को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए आज का demonstration हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आज जो मैं ये रेफरेंस फ़ोटो लिया हूँ जिसके थ्रू आज हम लोग ड्राइंग करने वाले हैं। तो यहाँ पास हम लोग RapidSketching कर रहे हैं। तो पहले जैसे हम लोग प्रोपोर्शन जजमेंट किया था कि किस तरह से हम किसी भी जो हम लोग रेफरेंस ले रहे हैं उसका किस तरह से प्रोपोर्शन जजमेंट करें, उसी तरह RapidSketching भी सेम चीज़ होता है। बस RapidSketching में क्या चीज़ होता है कि आपको क्विकली कोई ड्राइंग को बनाना होता है, तो वो सारा चीज़ देखना पड़ता है। और यहाँ पास आपको कोई भी डिटेलिंग वर्क पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना पड़ता है। नॉर्मल जो स्केचिंग है वो जो स्टाइल है, फॉर्म में जिस तरह से खड़ा है या फिर चलता हुआ आ रहा है टोकरी पकड़ के, बस उस तरह का दिखाना पड़ता है कि हाँ उस तरह का एग्जैक्टली ये लगे, वो सारा चीज़ ध्यान देना पड़ता है। तो मैंने भी जब स्टार्ट किया था, जब ड्राइंग करना स्टार्ट किया था, तो मैं सेम चैलेंजिंग फेस कर रहा था कि मेरे से परफेक्ट ड्राइंग नहीं हो पा रहा था। तो जब मैं ये कंटिन्यूअस बेसिस पे करता रहा तो वो हमारा जो ड्राइंग है वो बेहतर होता चला जाता है। तो स्टार्टिंग में ज़्यादा ध्यान नहीं देना है कि आपसे परफेक्ट बने या नहीं बने, आपको कंटिन्यूअस बेसिस पे प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। तो यहाँ पास जो हो सकता है कि यहाँ पर जो मैं रेफरेंस फ़ोटो लिया हूँ उससे एग्जैक्टली ये ना मिले, एग्जैक्टली उसके जैसे न मिले, और फेस भी जो हमारा है वो एग्जैक्टली इससे ना मिले, कोई दिक्कत नहीं है, आपको सिर्फ वो फॉर्म देने की कोशिश करना है। और rapid sketching बहुत ज़रूरी भी है। जब आप rapid sketching करना स्टार्ट करते हो तो आपको आगे आने वाले जो समय है, जैसे आपको कोई कंडीशन मिल जाती है कि आपको इस सब्जेक्ट पे कोई ड्राइंग बनाना है, अगर आप बीएफए कर रहे हैं तो आपको उन सारे चीज़ों पे ये चीज़ जो है तो बहुत ज़्यादा काम देने वाला है। तो ये सारा स्केचिंग जो आपको है, कोई भी सिचुएशन में जब बनाने मिल जाए तो आपको एग्जैक्टली कैसे बनाया जाए वो आपको इमेजिन करना पड़ेगा। तो इमेजिनेशन होगा कैसे, जब आप ज़्यादा से ज़्यादा स्केचिंग करोगे तो वो अपने आप ऑटोमेटिक वो माइंड में बैठता जाएगा। जैसे कि आप अभी ये सब्जेक्ट बना रहे हो, अभी कोई सिचुएशन आपको बना मिल जाए ऐसे कि आपको एक बाज़ार का सीन बनाना है और बाज़ार में कोई सब्जी लेकर के जा रहा है, तो आप किस तरह से वो बनाओगे, आप ये चीज़ प्रैक्टिस करोगे तो ना जाके बनाओगे। तो वही सारा चीज़ जब आप ज़्यादा से ज़्यादा स्केचिंग करते हो तो ऑटोमेटिक आपको बहुत सारा चीज़ जो है वो समझ में आने लगता है, माइंड में आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को रख पाते हो। और अभी कभी भी ऐसे कुछ सिचुएशन मिल जाता है तो आप उस ड्राइंग को एग्जैक्टली अपने माइंड से सिर्फ इमेजिन करके बना पाते हो। तो ऐसे बहुत सारे केसेस हैं। और ये rapid sketching जब आप करोगे तो बहुत सारे चीज़ों में भी ये help करने वाला है, चाहे आप किसी भी तरह का ड्राइंग बनाने वाले हो या किसी भी फॉर्म से ड्राइंग बनाने वाले हो, चाहे आपका पेंसिल शेडिंग हो या फिर आपका कलर में, चाहे वाटर कलर हो, चाहे एक्रेलिक कलर हो, ऐसे बहुत सारे कलरिंग है जिसमें आपको ये जो बेस है ना, ये बेस जब स्ट्रॉन्ग हो जाता है तो वो सारे चीज़ों को काम करने में, उन सारे चीज़ों में काम करने में आपको काफ़ी ज़्यादा इजी होता है। तो ये चीज़ समझना ज़रूरी है। तो ये बहुत सारे जो बिगनर होते हैं ये चीज़ को हल्के में ले लेते हैं, मतलब ये करना ज़रूरी नहीं समझते। तो उन लोगों को बता दूं कि ये चीज़ आपको बहुत ज़रूरी है, ये बेस लेवल की चीज़ें हैं। जब इस चीज़ों को आप समझ जाओगे ना कि बेस लेवल में किस तरह से हम ड्राइंग बनाएं परफेक्टली, कोई भी चीज़ को कैसे हम लोग मेजरमेंट करें, वो सारा चीज़ समझ में आ जाता है, तो हम कोई भी ड्राइंग को ईजिली बना पाते हैं। और जब हमारा ड्राइंग परफेक्ट हो जाता है तो हम किसी भी मीडियम से जब उसको अलग लेवल तक ले जाना चाहते हैं तो ईजिली हम ले पाते हैं। तो यहाँ पर जो मैं ड्राइंग बनाया, तो ड्राइंग बनाने के बाद नॉर्मल यहाँ पास आप ऐसे नॉर्मल ड्राइंग भी बना सकते हैं, या फिर आपको ज़रा सा भी लगे कि शेडिंग करना चाहिए हैचिंग के थ्रू या क्रॉस हैचिंग, जो भी आपको अच्छा लगे तो हल्का सा दे सकते हैं। ऐसे ज़रूरी भी नहीं है कि आपको वो सारा चीज़ देना है। तो अब चलेंगे हम लोग सेकेंड एग्जांपल की ओर, सेकेंड एग्जांपल भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले ये सारे चीज़ों को समझ लीजिए। अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो वीडियो को पॉज करके इसको दोबारा देख सकते हैं, या तो फिर यहाँ से फ़ोटो क्लिक करके रख सकते हैं और उस चीज़ को प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। प्लस अगर हो जाता है तो उसको कोशिश कीजिएगा कि लोगों को शेयर भी कीजिए। आप मेरे व्हाट्सएप पे भी शेयर करके शेयर कर सकते हैं, मैं आपके वर्क को ज़रूर देखूंगा और उस पर इम्प्रूवमेंट अगर कहीं होगा तो वो भी मैं बताऊंगा। तो वो सारा चीज़ को आप ज़रूर शेयर कीजिए और प्रैक्टिस करते रहिए। इसके लिए आप अगर फ़ोटो का दिक्कत है, अगर फ़ोटो में, क्योंकि मुझे इंस्टाग्राम में एक आर्ट लवर ने मैसेज भी किया था कि आप फ़ोटो कहाँ से निकालते हो, या फिर एक का और जो आर्ट लवर है उन्होंने पूछा था कि ये मुझे कुछ रेफर्स कर सकते हैं जिसके थ्रू मैं ड्राइंग बनाऊंगा। तो ये सारा फ़ोटो आप पिंटरेस्ट से निकाल सकते हैं, बेस्ट है, या तो फिर आप गूगल से भी निकाल सकते हैं। ये आप सर्च कीजिएगा तो आपको इस तरह का फ़ोटो आराम से मिल जाएगा और इससे आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में हो सकता है कि आप थोड़ा सा डिफ़िकल्टी होगा, गूगल से अगर निकालते हैं तो थोड़ा सा धुंधला फ़ोटो निकल जाता है, तो उसका आप क्या कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकलवा लीजिए। स्टार्टिंग में है तो प्रिंट आउट से क्या होगा कि आप ईजिली पूरे फ़ोटो को एक बार में देख पाओगे, क्योंकि अगर आप मोबाइल से बनाते हो तो बार बार आपको zoom in and zoom out करना पड़ेगा। तो अगर आप प्रिंट आउट निकाल लेते हैं तो वो बेस्ट रहेगा, आप किसी भी चीज़ को अच्छे से देख पाओगे और मेन चीज़ है कि चश्मा आपको नहीं लगेगा, इसीलिए आपको प्रिंट आउट निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर रिक्शा चालक का भी मैं बना रहा हूँ, तो नॉर्मल प्रपोर्शन प्रपोर्शन जजमेंट जिस तरह से किया जाता है उसी तरह से इसको भी हम लोग बस ऊपर ऊपर से ड्राइंग कर रहे हैं, क्योंकि ये सबसे बेस्ट लेवल का चीज़ है। और ये चीज़ हमारा जब बन जाता है ना तो इसके अंदर जो डिटेलिंग वगैरह हम लोग ईजिली डाल सकते हैं और किस तरह से हम लोग उसको बना सकते हैं उसके लिए भी मैं वीडियो ले आ चुका हूँ कि ये आप कैसे प्रोपोर्शन जजमेंट के थ्रू उसके बाद अगला प्रोसेस में जाए और किस तरह से फेस को एग्जैक्टली मिलाए, वो सारा चीज़ भी मैं बता चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा तो वो वीडियो देखिएगा इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि बेस लेवल का चीज़ें को पहले स्ट्रॉन्ग करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और rapid rapid sketching करने के फ़ायदे क्या है कि जब हम rapid sketching करते हैं तो हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को आ, समझ सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को हम कवर कर सकते हैं। और अगर हम डिटेलिंग में डायरेक्ट स्टार्टिंग में घुसते हैं तो हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों पे प्रैक्टिस नहीं कर पाते। एक ही चीज़ पे हमें तीन से चार दिन लगाना पड़ता है या कहीं ना कहीं सप्ताह भर लग जाता है कोई ड्राइंग को बनाने में, तो वहाँ पर हमारा टाइम वेस्टिंग होता है। अगर इनिशियल लेवल पर है तो आपको समझना पड़ेगा कि मेरा जो सबसे वीक पॉइंट है क्या है, मेरा ड्राइंग परफेक्ट नहीं हो रहा है या फिर मेरे शेडिंग में ख़राबी है या फिर कलरिंग कर रहे तो कलरिंग में क्या चीज़ में ख़राबी है, वो सारा चीज़ आपको पकड़ना पड़ेगा खुद। आपको खुद अपने आप को ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि मेरे गलती कहाँ पास हो रहा है। जैसे कि किन्हीं का ड्राइंग ही परफेक्ट नहीं होता है लेकिन वो कलरिंग में चल जाते हैं। चलिए वो अपना स्टाइल जो है, जैसे लियोनार्डो दा विंची का अपना स्टाइल है, तो वो उस चीज़ को उतना ज़्यादा डीपली नहीं लेते और ऊपर से जो ड्राइंग है क्योंकि वो काफ़ी साल भी उस चीज़ में दिए है, तो इसीलिए वो अपना स्टाइल के थ्रू वो ड्राइंग कर रहे हैं। तो बहुत सारे जो बिगनर आते हैं तो उस तरह का ड्राइंग बनाने की कोशिश करते हैं, तो वो स्टाइलिंग ऐसे डेवलप नहीं होता है, आपको उसके लिए काफ़ी टाइम लगाना पड़ेगा, हर एक चीज़ों को समझना पड़ेगा, हर एक ड्राइंग को बनाना पड़ेगा और परफेक्टली बनाना पड़ेगा, तब जा कर के आप उस स्टेज में जाओगे और वो स्टेज में जाने में आपको काफ़ी समय लगने वाला है। तो जब आप इनिशियल लेवल के ये सारे चीज़ों को समझ जाते हो ना, तो फिर आपको वो लेवल पे जाने में ईजी होगा। क्योंकि आप सोचोगे कि एक ही बार में अभी स्टार्ट किया और मास्टरपीस बना ले तो वो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आपको काफ़ी समय लगाना पड़ेगा हर एक चीज़ों को जब आप समझ जाते हो ना, और धीरे-धीरे जब प्रैक्टिस करते करते जाते हो, इसका भी फोर स्टेज होता है असल में। फोर स्टेज में आप किस तरह से मास्टरपीस तक जाओगे, तो अगर आप बोलेंगे तो मैं उसका अलग से वीडियो लाऊंगा, क्योंकि ये काफ़ी थोड़ा सा लंबा टॉपिक है। तो किस तरह से स्टेज बाय स्टेज हम लोग मास्टरपीस की तरफ जा सकते हैं और एक ड्राइंग परफेक्टली बना सकते हैं, तो उसके लिए मैं वीडियो ले आऊँगा। ऐसे आप बोलिएगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर वीडियो चाहिए तो। तो ये अब हम मोची का ड्राइंग बनाएंगे। तो यहाँ पर जो है लुमिस मेथड का यूज करूँगा, जो फेस का जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह से लुमिस मेथड से हम लोग ड्रॉ, ड्रॉ कर सकते हैं वो सारा चीज़ देखिए। और जैसे कि एंगल भी डिसाइड कर लिए कि वो नीचे देख रहा है, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा नीचे कर्व टाइप का लाइन दिया, और बाकी जो भी है हम लोग का वो सारा चीज़ ऐड कर रहे, कप हो, कैप हो गया उसका, या एयर हो गया, और भी जो बाकी चीज़ है वो सारा चीज़ ऐड कर रहे हैं। और इसमें भी कोई आई नोस नहीं डालने वाला हूँ, क्योंकि अगर वो चीज़ में जहाँ मैं घुसा तो वो फिर हमारा आई उस चीज़ को देखने लगता है। हमारा आई को इस तरह से हम लोग को ट्रेन करना है कि जब भी हम कोई ड्राइंग को देखें तो ऊपर ऊपर का प्रोपोर्शन सिर्फ हमें दिखे, और, अ, ये तभी स्ट्रॉन्ग होगा जब आप डेली बेसिस पे इसको प्रैक्टिस करोगे। और प्रैक्टिस ऐसा नहीं कि आपको कॉपी पेन से ही प्रैक्टिस करना है, आप कहीं बाहर भी जा रहे हो तो चीज़ों को देखिए, कोई घर दिखा आपको, कोई ट्री देखा, या कोई, कोई मैन ही कुछ काम कर रहा है तो उस चीज़ को आप देखिए और उसको आई से ही, अ, ऑब्जर्व कीजिए, उसका बाहर का प्रोपोर्शन खुद ही अपने आई से मेजरमेंट कीजिए, तब जा, तब जा कर के आप कोई भी जब ड्राइंग बनाते हो तो आप इजीली प्रोपोर्शन जजमेंट या कोई RAPID SKETCHING कर पाते हो। क्योंकि ड्राइंग में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि हम लोग आई से उस चीज़ को ड्राइंग बनाते हैं। जैसे कि एक डायलॉग था ना हमारा कि जब हम कोई ड्राइंग बनाते हैं तो वो हाथों से नहीं बनती, आंखों से बनती है। क्योंकि जब तक हम कोई चीज़ को परफेक्टली देख नहीं पाते, हमारे लिए वो ड्राइंग बनाने में डिफ़िकल्टी आ सकता है। तो इसीलिए चीज़ों को जब आप ज़्यादा सिंप्लीफाई करते हो, ज़्यादा ईजिली तरीके से देखते हो, तो आपके लिए वो ड्राइंग बनाना काफ़ी ईजी हो जाता है। हालांकि रैपिड स्केच है, इसमें उतना ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना है, RAPID SKETCHING है तो आपको क्विकली बस वो फॉर्म दे देना है। तो यहाँ पर जो लेग्स वगैरह है या हैंड वगैरह है तो उसमें भी मैं देखा कि ज़्यादा फिंगर वगैरह में ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, नॉर्मल एक राउंड सर्कल दे सकते हैं या फिर लाइन दे सकते हैं। और पिछला बार भी जो मैं बताया था वीडियो में, उसमें भी कि कैसे लाइन के थ्रू भी प्रोपोर्शन जजमेंट कर सकते हैं, वो सारा चीज़ भी मैं, मैं एक लास्ट, लास्ट जो एग्जांपल है वो दे देता हूँ कि कैसे आपको, अ, प्रोपोर्शन जजमेंट को लाइन के थ्रू देना है, ठीक है। इस एग्जांपल के बाद मैं बताऊंगा कि कैसे आपको लाइन के थ्रू ईजिली, बहुत ईजी तरीके से आप कोई प्रोपोर्शन जजमेंट कर सकते हो। तो इसको पहले कंप्लीट करते हैं। देखिए सारा चीज़ हम मैं डाल रहा हूँ, लाइक के थोड़ा सा डार्क एरिया, लाइट एरिया, वो सारा चीज़ अलग कर रहा हूँ। अ, जो हैचिंग के थ्रू हम लोग वो सारा चीज़ अलग कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको शेड देना है तो दे सकते हैं, अदरवाइज इसको इग्नोर कर सकते हैं या नॉर्मल बस स्केचिंग कीजिएगा।
जब तक, जब आप इस चीज़ को तीन से चार कर लेते हैं प्रैक्टिस डेली बेसिस पे, तो आपका ऑटोमेटिक ये चीज़ है ना एक अलग लेवल तक चला जाएगा स्केचिंग आपका। तो देखिए ये जो हम लोग का चौथा एग्जांपल है कि एक बोरा लेकर के आदमी जा रहा है, तो उस चीज़ को देखिए मैं किस तरह से ड्रॉ करूँगा। यहाँ पर नॉर्मल मैं लाइन दे रहा हूँ, सिर्फ सिर्फ ऊपर ऊपर का लाइन दे रहा हूँ, इसमें कोई भी जो कर्व वगैरह है या फिर रिंकल वगैरह है वो सारा चीज़ पे ज़रा सा भी ध्यान नहीं दे रहा हूँ। और ये जो है सबसे इजी तरीका है कोई भी ड्राइंग को बनाने का। देखिए सारा चीज़ जो बाहर बाहर का लाइन है वो सारा चीज़ देख रहा दे रहा हूँ। और इस चीज़ को कोशिश कीजिएगा जब पहला बार बनाएं आप तो थोड़ा सा लाइटली बनाएं, मतलब ज़्यादा डार्क पेंसिल का यूज ना कीजिए, नॉर्मल सबसे लाइट जो पेंसिल है उस पेंसिल को ले करके ड्रॉ कीजिए, क्योंकि जब आप प्रोपोर्शन जजमेंट करते हो तो उसके बाद आपको अगला प्रोसेस पे भी जाना पड़ता है। अगला प्रोसेस क्या है, उसमें थोड़ा सा डिटेलिंग देना, तो वो प्रोसेस अगर आपको जाना है तो हल्का लाइट पेंसिल लीजिए, अदरवाइज आप कोई भी पेंसिल या पेन का भी यूज करके ऐसे प्रोपोर्शन जजमेंट या RapidSketching जो भी करना है आप कर सकते हैं। तो इसीलिए अगर RapidSketching करना है तो हम तो आपको सजेस्ट करेंगे कि आप पेन का यूज कीजिए, क्योंकि पेन का क्या, पेन से यूज करने से आप ज़्यादा से ज़्यादा स्केचिंग कर पाओगे, क्योंकि वहाँ पास आपको कहीं भी सुधारने का मौका नहीं मिलेगा। लेकिन अगर पेंसिल से करोगे तो आपको इरेज करने का वहाँ मौका मिल सकता है, तो वहाँ पास आपका वो डेवलप नहीं हो पाता है। तो I hope कि आपको ये सारा पॉइंट जो मैं बता रहा हूँ, हर एक चीज़ों को समझा रहा हूँ, तो आप इस चीज़ को प्रैक्टिस भी कर रहे होंगे। और प्रैक्टिस कर रहे हैं तो मुझे सेंड भी ज़रूर कीजिएगा, मेरा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, ज़रूर सेंड कीजिए। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से बहुत सारे एक्सपायरिंग आर्टिस्ट हैं वहाँ तक हमारा वीडियो भी पहुँचता है। तो लाइक शेयर एंड कमेंट, और अगला टॉपिक आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग का वीडियो क्लोज़ करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहिए और आर्ट फील्ड में आगे बढ़ते रहिए।